स्वागत है आपका हमारे चैनल Naval IT Studio में। तो दोस्तों कैसे हैं आप सभी? I wish आप लोग ठीक होंगे। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज का क्लास। तो आज का जो क्वेश्चन होगा बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा और ये उसमें आज के जो क्वेश्चन हैं इसमें कुछ नए क्वेश्चंस भी आपको मिलेंगे। तो इन क्वेश्चंस को आप बिल्कुल ध्यान से पढ़ेंगे और अच्छी तरीके से तैयार कर लेंगे, क्योंकि जो भी आपके क्वेश्चंस होते हैं बिल्कुल ट्रिपल सी के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं। तो आप लोग इनको बहुत अच्छे से तैयार करते रहें और रेगुलर क्लास को अटेंड करते रहें। रेगुलर जो हमारी क्लास है शाम को आठ बजकर पंद्रह मिनट पर होती है, तो रेगुलर आप लोग डेली आप लोग क्लास को अटेंड करें, ठीक है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं हम। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का, आप कैसे जान सकते हैं कि किस सेल का उपयोग किया जा रहा है? अगर आपको पता करना है कि जैसे लाइनक्स अगर आप यूज, यूज कर रहे हैं तो उसमें जो है कि कौन सा सेल इस्तेमाल कर रहे हैं, तो ए नंबर ऑप्शन है echo dollar sign zero, B number option है सेल, सी नंबर ऑप्शन है लॉग इन और डी नंबर ऑप्शन है ई सेल। तो आप कैसे पता करेंगे, किस कमांड से पता करेंगे कि किस सेल का इस्तेमाल किया जा रहा है? तो इको डॉलर साइन जीरो से, या फिर सेल से, या फिर लॉगिन से, या फिर ई सेल से। तो अगर आपको पता करना है किस सेल का उपयोग किया जा रहा है तो उसके लिए क्या होता है आपका, उसके लिए आप कमांड होता है इको डॉलर साइन जीरो। क्या कमांड यूज करेंगे? इको डॉलर साइन जीरो का इस्तेमाल करेंगे अगर सेल का पता करना है कि कौन सा सेल इस्तेमाल हो रहा है, ठीक है। और आपको पता है जो लाइनक्स है, लाइनक्स के जो मुख्य भाग होते हैं उसमें सेल और कर्नल होता है। तो उसी में जो अगर आपको पता करना है सेल कौन सा सेल इस्तेमाल हो रहा है, तब के लिए आपका इको डॉलर साइन जीरो होता है, ठीक है। तो ये आपका जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है लाइनक्स, लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम का भाग होता है सेल और कर्नल, ठीक है। सेल का मतलब ये नहीं कि जो आपका एक्सेल कैल्क में सेल होता है वो सेल नहीं, ये दूसरा सेल है। और ये जो है कि आपका लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम का भाग होता है कर्नल और सेल, ओके। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू की ओर, जो कि है लाइनक्स कर्नल का फाइल नाम क्या होता है। अब देखिए आप फिर पूछ दिया लाइनक्स के हिसाब से, तो लाइनक्स का ऑपरेटिंग सिस्टम जो होता है, लाइनक्स एक ऑपरेटिंग सिस्टम है और इसका एक जो है कि एक भाग होता है कर्नल और एक होता है सेल। तो जो कर्नल होता है, कर्नल का फाइल नाम क्या होता है? ए नंबर ऑप्शन है V M Linux, B number option है वी एम लाइनक्स और सी नंबर ऑप्शन है L I N U Z और डी नंबर ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इसके लिए करेक्ट आंसर क्या होगा कि जो लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम है जो उसका कर्नल होता है, उसका कर्नल का फाइल नाम क्या होता है? तो कर्नल का फाइल नेम बताना है आपको क्या होगा। तो जो कर्नल होता है, कर्नल का फाइल नेम होता है V M L I N U Z. ये जो है कि आपका होता है कर्नल का file name Linux operating system में। और लाइनक्स के बारे में आपको पता होना चाहिए कि जो लाइनक्स है आपका एक ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है, यानी बिल्कुल फ्री होता है। आप इसके इसके साइट से डाउनलोड करके बिल्कुल फ्री इस्तेमाल कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर टू का बी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। चलिए फिर हम बढ़ते हैं इसी के साथ अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, ए ई पी एस में बी एफ डी का पूर्ण रूप क्या होता है? ए ई पी एस के संदर्भ में बताना है कि बी एफ डी का पूर्ण रूप क्या होता है। तो ए नंबर ऑप्शन है best finder detection, B number option है best finger detection, C number option है बैंक फाइल डिटेक्शन और डी नंबर ऑप्शन है बैंक फिंगर डिटेक्शन। तो बताइए आप लोग करेक्ट आंसर क्या होगा कि ए ई पी एस में बी एफ डी का पूर्ण रूप क्या है। ए ई पी एस में बी एफ डी का पूर्ण रूप बताना है कि बेस्ट फाइंडर डिटेक्शन होता है या फिर बेस्ट फिंगर डिटेक्शन होता है या फिर बैंक फाइल डिटेक्शन होता है या फिर बैंक फिंगर डिटेक्शन होता है। तो ए ई पी एस जो होता है, ए ई पी एस का फुल फॉर्म होता है Aadhaar enabled payment system. Aadhaar enabled payment system A E P S का फुल फॉर्म होता है। और जो ए ई पी एस है इसके द्वारा हम क्या करते हैं, <coughs> आधार के द्वारा रुपए निकालने का काम करते हैं ए ई पी एस के द्वारा। और जो बी एफ डी है, बी एफ डी के मुख्य रूप से तीन फुल फॉर्म इस्तेमाल में आते हैं। एक है बाइनरी फाइल डिस्क्रिप्टर, ठीक है, याद रखिएगा बी एफ डी क्या होता है, बाइनरी फाइल डिस्क्रिप्टर। और होता है एक और full form bidirectional forwarding detection, bidirectional forwarding detection भी होता है बी एफ डी का फुल फॉर्म। और इसी के साथ जो बी एफ डी का फुल फॉर्म होता है आई ई पी एस के संदर्भ में, कि आधार से रिलेटेड ए ई पी एस से संबंधित, वो होता है बेस्ट फिंगर डिटेक्शन। क्या होता है? बेस्ट फिंगर डिटेक्शन। तो तीनों फुल फॉर्म याद रखेंगे आप लोग बी एफ डी का कि best finger detection, bidirectional forwarding detection और बाइनरी फाइल डिस्क्रिप्टर। ओके, चलिए फिर हम बढ़ते हैं इसी के साथ अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number four, malware program जो सिस्टम को लॉक और कंट्रोल करता है, इनमें से कौन सा ऐसा प्रोग्राम है जो कि सिस्टम को लॉक या फिर कंट्रोल करता है? तो ऑप्शंस क्या आपके पास, ऑप्शन है आपके पास ज़ॉम्बी, फिर ऑप्शन है आपके पास वायरस, फिर ऑप्शन है आपके पास रैंसमवेयर और फिर ऑप्शन है क्या है आपके पास, फिर ऑप्शन है आपका ट्रोजन हॉर्स। तो इसके लिए करेक्ट आंसर क्या होगा? इसके लिए करेक्ट आंसर सेट कीजिए कि इसके लिए करेक्ट आंसर क्या होगा आपका। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा, देखिए मालवेयर प्रोग्राम यानी कि मालवेयर यानी कि मैलिशियस सॉफ्टवेयर होता है, मैलिशियस सॉफ्टवेयर होता है। तो जो सिस्टम को लॉक और कंट्रोल करता है ना, उसको हम क्या बोलते हैं, रैंसमवेयर। क्या बोलते हैं, रैंसमवेयर बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर का जो सी नंबर ऑप्शन ये करेक्ट होगा, रैंसमवेयर बोलते हैं। ओके, फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पे, जो कि है कौन सी कमांड विशिष्ट डायरेक्टरी की डिस्क खपत प्रदर्शित करती है। यानी कि कोई ऐसी कौन सी कमांड है इनमें से इनमें से कौन सा ऐसा कमांड है जो कि किसी एक विशेष डायरेक्टरी के डिस्क खपत को प्रदर्शित करता है। ए नंबर ऑप्शन है डी डी, बी नंबर ऑप्शन है D F, C number option है डी यू और डी नंबर ऑप्शन है डी एस। तो करेक्ट आंसर क्या होगा कि डिस्क यूजर्स को कौन जो है प्रदर्शित करता है, कौन सा कमांड ऐसा है जो कि किसी विशेष डायरेक्टरी के डिस्क यूजर्स को प्रदर्शित करता है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा? तो यहाँ पे हम यूज करते हैं डी यू। क्या होता है? डी यू कमांड होता है। डिस्क यूजर्स के लिए डी यू कमांड का इस्तेमाल होता है। क्वेश्चन नंबर फाइव का सी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा, डी यू होता है डिस्क यूजर्स। ओके, चलिए फिर हम बढ़ते हैं इसी के साथ क्वेश्चन नंबर सिक्स पे, जो कि है ई स्कैन एंटीवायरस किस ऑपरेटिंग सिस्टम द्वारा समर्थित है। जो ई स्कैन एंटीवायरस है वो जो है कि किस ऑपरेटिंग सिस्टम के द्वारा समर्थित है, किस ऑपरेटिंग सिस्टम में इस्तेमाल होता है। तो ए नंबर ऑप्शन है मैक ओ एस यानी Mac operating system, B number option है विंडोज, सी नंबर ऑप्शन है लाइनक्स और डी नंबर ऑप्शन है एंड्रॉइड। तो इसके लिए करेक्ट आंसर क्या होगा कि ई स्कैन एंटीवायरस किस ऑपरेटिंग सिस्टम द्वारा समर्थित है, बताइए आप लोग करेक्ट आंसर क्या है कि मैक ऑपरेटिंग सिस्टम है कि विंडोज है कि लाइनक्स है कि एंड्रॉइड है। तो यहाँ जो ई स्कैन है, स्कैन आपका विंडोज में कार्य करता है, विंडोज सिस्टम द्वारा समर्थित है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का बी नंबर जो ऑप्शन है विंडोज, ये ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। फिर हम बढ़ते हैं इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि है question number seven, backup restore क्या है, बैकअप और रिस्टोर क्या होता है। तो ए नंबर ऑप्शन है office program, B number option है utility program, C number option है सिस्टम सॉफ्टवेयर और डी नंबर ऑप्शन है नन ऑफ द ऑप्शंस. तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा बताइए। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है ये कि बैकअप और रिस्टोर क्या है, बैकअप रिस्टोर क्या है, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है ये कि ऑफिस प्रोग्राम है या फिर यूटिलिटी प्रोग्राम है या फिर सिस्टम सॉफ्टवेयर है या नन ऑफ the यानी उपर्युक्त में से कोई नहीं। करेक्ट आंसर क्या हो सकता है? तो देखिए यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि बैकअप जो रिस्टोर होता है क्या होता है, सिस्टम यूटिलिटी होता है, यानी कि बैकअप रिस्टोर ऐसे प्रोग्राम होते हैं जो कि हमारा कोई विशेष कार्य नहीं करते लेकिन सिस्टम को व्यवस्थित ढंग से चलाने के लिए आवश्यक होते हैं। और तो बैकअप रिस्टोर क्या होते हैं, हमारे यूटिलिटी प्रोग्राम होते हैं, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर होते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन का बी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा, यूटिलिटी प्रोग्राम, ठीक है। और जबकि सिस्टम सॉफ्टवेयर के अंतर्गत विंडोज है, विंडोज में आपके विंडोज सेवन, एट, टेन जो भी है, विंडोज इलेवन सभी आपके ऑपरेटिंग सिस्टम सिस्टम सॉफ्टवेयर के अंतर्गत आते हैं। इसके अंदर सिस्टम सॉफ्टवेयर की जो ऑपरेटिंग सिस्टम है उसमें आपका लाइनक्स है, यूनिक्स है, उबुंटू है, डी ओ एस है, बॉस है, ये सभी क्या है आपके ऑपरेटिंग सिस्टम, ये सभी आपके सिस्टम सॉफ्टवेयर होते हैं, ठीक है। चलिए फिर हम बढ़ते हैं इसी के साथ अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर एट LibreOffice Writer में स्क्रॉल बार ऑप्शन किस मेनू में होता है? अगर आप LibreOfficeWriter यूज करते हैं तो जो स्क्रॉल बार ऑप्शन है ये आपको कहाँ पर मिलेगा? तो ऑप्शन क्या है आपके पास? फाइल मेनू में, बी नंबर ऑप्शन है टूल्स मेनू में, C number option, A number option है file menu, B number option है इंसर्ट मेनू में, सी नंबर ऑप्शन है आपका टूल्स में और डी नंबर ऑप्शन है व्यू मेनू में। तो इसके लिए करेक्ट आंसर क्या होगा कि स्क्रॉल बार ऑप्शन आपको किस मेनू में मिलेगा? फाइल में, इंसर्ट में, टूल्स में या फिर व्यू में? तो आपको मिलता है व्यू मेनू में। व्यू मेनू में आपको स्क्रॉल बार शो या फिर हाइड करने का ऑप्शन मिलता है, जबकि टूल्स में आपका वर्ड काउंट मिलता है और इंसर्ट में अगर आपको कोई इमेज इंसर्ट करना है, कोई शेप इंसर्ट करना है, उससे संबंधित कमांड मिलेगा इंसर्ट मेनू में। और फाइल मेनू में आपका जो है digital signature, save, open, close, ये सभी कमांड मिलते हैं। इसके अलावा सेंड या फिर save as PDF, export as PDF, ये सभी ऑप्शन आपको कहाँ मिलते हैं? फाइल मेनू में। लेकिन स्क्रॉल बार कहाँ मिलता है आपको? व्यू मेनू में। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर। तो क्वेश्चन नंबर नाइन हमारा क्या है? ऑनलाइन वीडियो देखना क्या कहलाता है? जो हम ऑनलाइन वीडियो देखते हैं तो ऑनलाइन वीडियो को देखना क्या कहलाता है? तो ए नंबर ऑप्शन है कि अपलोडिंग, बी नंबर ऑप्शन है डाउनलोडिंग, सी नंबर ऑप्शन है स्ट्रीमिंग और डी नंबर ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर क्या होगा इसके लिए कि इनमें से करेक्ट आंसर क्या है कि ऑनलाइन वीडियो को देखना क्या कहलाता है? अपलोडिंग कहलाता है कि डाउनलोडिंग कहलाता है कि स्ट्रीमिंग कहलाता है या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए जो अपलोडिंग होता है यानी कि अपने Computer से डेटा को इंटरनेट पर अपलोड करना क्या कहलाता है, इंटरनेट पर भेजना या फिर किसी दूसरे Computer पर भेजना क्या कहलाता है, अपलोडिंग। और किसी नेटवर्क से अपने Computer में फाइल को डाउन कॉपी करना क्या कहलाता है, इंटरनेट से फाइलें प्राप्त करना डाउनलोडिंग होता है, इंटरनेट पर फाइलें भेजना अपलोडिंग होता है। और ऑनलाइन वीडियो देखना या फिर ऑनलाइन वीडियो दिखाना वो क्या होता है, स्ट्रीमिंग बोलते हैं। क्या बोलते हैं, स्ट्रीमिंग। क्वेश्चन नंबर नाइन का यहाँ पर जो सी नंबर ऑप्शन है स्ट्रीमिंग, ये ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। ठीक है, इस तरह से फिर हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, question number ten, error four zero four क्या दर्शाता है? एरर फोर जीरो फोर जो होता है ये क्या दर्शाता है? ए नंबर ऑप्शन है कि पेज नॉट फाउंड यानी कि पेज नहीं मिला, बी नंबर ऑप्शन है कि सर्वर नॉट फाउंड यानी कि सर्वर नहीं मिला, सी नंबर ऑप्शन है कि कनेक्शन एरर यानी जो कनेक्शन आपका है कनेक्शन में कोई प्रॉब्लम है, और डी नंबर ऑप्शन है कि ए एंड बी दोनों यानी कि पेज नहीं मिला और साथ में सर्वर भी नहीं मिला, ये समस्या दिखाता है। तो एरर फोर जीरो फोर का क्या मतलब होता है? तो यहाँ पे आपको ध्यान देना कि अगर आपका एरर फोर जीरो फोर होगा तो आपका पेज प्राप्त नहीं और साथ में सर्वर भी नहीं मिला, सर्वर या फिर पेज नहीं मिलता है तो आपका एरर फोर जीरो फोर दिखाई पड़ता है। तो क्वेश्चन नंबर टेन का डी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा, बोथ ए एंड बी। ठीक है, क्योंकि अगर सर्वर नहीं मिला, अगर सर्वर नहीं मिला तो पेज भी नहीं मिलेगा, तो सिंपल सी बात है कि सर्वर नॉट फाउंड और पेज नॉट फाउंड दोनों हो जाएगा। ठीक है, चलिए फिर हम बढ़ते हैं इसी के साथ अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर इलेवन जो कि है लाइनक्स में कैरेक्टर काउंट के लिए किस कमांड का इस्तेमाल किया जाता है? अगर आपको लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम इस्तेमाल करते हैं और उसमें अगर आपको कैरेक्टर काउंट करना है, अक्षर काउंट करना है, तो उसके लिए क्या कमांड इस्तेमाल किया जाएगा? ए नंबर ऑप्शन है काउंट, बी नंबर ऑप्शन है W C, C number option है डब्लू काउंट और डी नंबर ऑप्शन है सी डब्लू। तो करेक्ट आंसर क्या होगा इसके लिए कि लाइनक्स में अगर आपको करेक्टर को काउंट करना है, अक्षरों को काउंट करना है, तो किस कमांड का इस्तेमाल करेंगे? काउंट का कि डब्लू सी का या फिर डब्लू काउंट का या फिर सी डब्लू का? तो देखिए अगर आपको करेक्टर काउंट करना है तो क्या यूज करते हैं? डब्लू सी का इस्तेमाल करते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन का बी नंबर जो ऑप्शन है डब्लू सी, ये ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। लाइनक्स में कैरेक्टर काउंट के लिए डब्लू सी कमांड का इस्तेमाल किया जाता है। इलेवन का बी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। फिर हम बढ़ते हैं इसी के साथ अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो क्वेश्चन नंबर जो ट्वेल्व है हमारा क्या है? क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, आप किस केबल का उपयोग करके पीसी और मोबाइल के बीच डेटा ट्रांसफ़र कर सकते हैं? अगर आपको क्या करना है कि अपने मोबाइल से अपने पीसी यानी पर्सनल Computer के बीच डेटा को ट्रांसफ़र करना है तो किसके द्वारा करेंगे, किसके द्वारा डेटा को ट्रांसफ़र करेंगे? तो ए नंबर ऑप्शन है H D M I, B number option है U S B, C number option है ट्विस्टेड पेयर और डी नंबर ऑप्शन है कोएक्सियल केबल। तो करेक्ट आंसर क्या है इसके लिए बताइए आप लोग कि आप किस केबल का उपयोग करके अपने पीसी से यानी अपने Computer से मोबाइल को के बीच डेटा को ट्रांसफ़र कर पाएंगे। एच डी एम आई यानी हाई डेफिनेशन मल्टीमीडिया इंटरफेस होता है, यू एस बी यानी यूनिवर्सल सीरियल बस होता है और twisted pair cable, coaxial cable आपके गाइडेड मीडिया होते हैं। <coughs> तो जो आपका पीसी से मोबाइल में डेटा ट्रांसफ़र करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है कौन सा होता है? यूएसबी होता है, यूनिवर्सल सीरियल बस का इस्तेमाल किया जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का बी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। ठीक है, फिर हम बढ़ते हैं इसी क्रम में अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन है हमारा चेक कार्ड क्या है? चेक कार्ड क्या होता है? ए नंबर ऑप्शन है debit card, B number option है credit card, C number option है बोथ और डी नंबर ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो चेक कार्ड क्या होता है बताइए आप लोग। डेबिट कार्ड होता है कि क्रेडिट कार्ड होता है कि दोनों होता है या फिर इनमें से कोई नहीं। देखिए यहाँ पे जो डेबिट कार्ड है, डेबिट कार्ड के बारे में मैं आपको बता दूं, डेबिट कार्ड जो होता है इसके द्वारा अगर आपके बैंक खाते में कुछ रुपए, आपके अकाउंट में कुछ रुपए हैं तो आप उसको जो है कि इसके द्वारा निकाल सकते हैं। ठीक है, इसके द्वारा पेमेंट कर सकते हैं। लेकिन जो क्रेडिट कार्ड होता है, क्रेडिट कार्ड में अगर आपके खाते में कुछ रुपए नहीं है और अगर आपके ने क्रेडिट कार्ड जारी कराया तो क्रेडिट कार्ड से अगर आपके बैंक में खाते में रुपए नहीं है फिर भी आप कुछ रुपए पेमेंट कर सकते हैं जो कि आपके बैंक द्वारा निर्धारित होता है और बाद में आपको उसके जो भी ब्याज होगा उसके अनुसार आपको चुकाना पड़ेगा बाद में। लेकिन डेबिट कार्ड में जब आपके अकाउंट में रुपए रहेंगे तभी आप उसका यूज कर पाएंगे, अगर बैंक खाते में रुपए नहीं है तो आप उसका यूज नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए चेक कार्ड क्या होता है? चेक कार्ड होता है आपका डेबिट कार्ड। डेबिट कार्ड को चेक कार्ड के नाम से जानते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का जो ए नंबर ऑप्शन है बिल्कुल करेक्ट होगा, डेबिट कार्ड होता है, चेक कार्ड को डेबिट कार्ड भी कहते हैं। ओके, फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की ओर। तो क्वेश्चन नंबर जो फोर्टीन है क्या हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, परम और अनुराग Computer किस देश से संबंधित हैं? परम जो Computer है, परम आपने सुना होगा कि इंडिया का पहला सुपर Computer कौन सा है, तो परम। लेकिन परम में आपका एट थाउजेंड आया था, फिर टेन थाउजेंड, और इस समय लेटेस्ट में आपका है परम सिद्धि ए आई, जो कि इंडिया का सबसे शक्तिशाली Computer है वर्तमान में। और पहला जो है कि सुपर Computer कौन सा था, परम एट थाउजेंड। तो परम और अनुराग Computer किस देश से संबंधित है बताना है आपको, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन का जवाब तो आप लोग सेकेंडों में दे सकते हैं क्वेश्चन देखते ही। तो ए नंबर ऑप्शन है इंडिया, बी नंबर ऑप्शन है अमेरिका, सी नंबर ऑप्शन है चाइना और डी नंबर ऑप्शन है रसिया। तो करेक्ट आंसर क्या होगा कि परम और जो अनुराग है ये दोनों Computer किस देश से संबंधित है, किस देश में बने हैं या फिर किस देश में हैं? इंडिया में है कि अमेरिका में है या फिर चाइना में है या फिर रसिया में है? तो देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें परम अनुराग की, तो ये दोनों आपके इंडिया के Computer हैं। परम जो है कि परम एट थाउजेंड इंडिया का पहला सुपर Computer था और साथ में वर्तमान में भी जो है वो भी परम है, परम सिद्धि ए आई। ठीक है, परम सिद्धि ए आई वर्तमान में इंडिया का सुपर Computer है जो कि सबसे शक्तिशाली Computer है इंडिया का। ठीक है, तो फोर्टीन का ए नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। ठीक है, फिर हम बढ़ते हैं इसके साथ क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पे, जो कि है सर्वप्रथम पंच कार्ड का प्रयोग किसके द्वारा किया गया था? सर्वप्रथम जो पंच कार्ड था, पंच कार्ड का उपयोग किसके द्वारा किया गया था? तो ए नंबर ऑप्शन है John Vincent, B number option है J Presper Eckert, C number option है Herman Hollerith and Semyon Semyon Korsakov और डी नंबर ऑप्शन है ऑल ऑफ द एबव. तो जो पंच कार्ड था Computer में, पंच कार्ड वाले Computer का इस प्रयोग किसके द्वारा किया गया था? जॉन विंसेंट के द्वारा या फिर जे प्रेस्पर एकर्ट के द्वारा या फिर हरमन होलेरिथ सेम्योन कोर्स्को द्वारा या फिर ऊपर सभी के द्वारा। तो देखिए जो पंच कार्ड था, पंच कार्ड जो है कि हरमन होलेरिथ और सेमन कोर्स्को द्वारा जो बनाया गया था Computer, उसमें इस्तेमाल किया गया था, पंच कार्ड का इस्तेमाल किया गया था। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का सी नंबर जो ऑप्शन है हरमन होलेरिथ, ये ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। पंच कार्ड का प्रयोग किसके द्वारा किया गया? तो हरमन होलेरिथ और सेमियोन कोस्केव के द्वारा किया गया था। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का जो सी नंबर ऑप्शन है बिल्कुल करेक्ट होगा। चलिए फिर हम बढ़ते हैं इसी क्रम में अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन क्या कह रहा है कि प्रिंटर की रिजोल्यूशन किस में मापी जाती है? जो प्रिंटर है आपका, तो प्रिंटर का रिजोल्यूशन किसमें मापा जाता है? प्रिंटर के रिजोल्यूशन को मापने के लिए कौन सी इकाई होती है? तो ए नंबर ऑप्शन है पीपीएम यानी कि पेजेस पर मिनट, बी नंबर ऑप्शन है डीपीआई यानी कि dots per inch, C number option है पीपीएस यानी पेजेस पर सेकेंड, और डी नंबर ऑप्शन है सीपीएम यानी करेक्टर पर मिनट कह सकते हैं। तो करेक्ट आंसर क्या होगा कि प्रिंटर का रिजोल्यूशन किसमें मापा जाता है? तो देखिए प्रिंटर का जो रिजोल्यूशन होता है वो किसमें मापा जाता है? प्रिंटर का रिजोल्यूशन मापा जाता है डीपीआई में। किसमें मापा जाता है? डीपीआई डॉट्स पर इंच में। और अधिकांश जो प्रिंटर होते हैं वो जो है कि 300 डीपीआई सपोर्ट करते हैं, 300 डीपीआई। तो अधिकांश जब भी हम काम करते हैं फोटोशॉप या फिर किसी प्रोग्राम पे तो वहाँ पर हमें डीपीआई सेट करना होता है तो हम 300 डीपीआई का इस्तेमाल करते हैं। और जबकि जो प्रिंटर का स्पीड होता है, प्रिंटर के स्पीड को मापने के लिए आपका होता है पीपीएम यानी पेजेस पर मिनट, ठीक है, यानी कि एक मिनट में कुल कितने पेज प्रिंट कर रहा है प्रिंटर, उसके अनुसार उसकी स्पीड को मापा जाता है। 16 का जो बी नंबर ऑप्शन है डॉट्स पर इंच डीपीआई ऑप्शन करेक्ट होगा रिजोल्यूशन के लिए। फिर हम बढ़ते हैं इसी के साथ क्वेश्चन नंबर 17 की ओर। क्रेडिट क्रेडिट कार्ड का दूसरा नाम क्या है? क्रेडिट कार्ड का दूसरा नाम क्या है? ए नंबर ऑप्शन है debit card, B number option है cheque card, C number option है प्लास्टिक मनी और डी नंबर ऑप्शन है all of the above. Correct answer क्या होगा कि क्रेडिट कार्ड को अन्य किस नाम से जाना जाता है? डेबिट कार्ड के नाम से, चेक कार्ड के नाम से, या फिर प्लास्टिक मनी के नाम से, या फिर उपर्युक्त सभी के नाम से। तो इसके लिए करेक्ट आंसर सेलेक्ट करें आप लोग, क्या होगा करेक्ट आंसर इसके लिए क्या है? तो जो क्रेडिट कार्ड है, क्रेडिट कार्ड का जो अन्य नाम है उसको हम क्या बोलेंगे? उसको हम बोलते हैं प्लास्टिक मनी। क्रेडिट कार्ड को प्लास्टिक मनी के नाम से जाना जाता है, जबकि डेबिट कार्ड को चेक कार्ड बोलते हैं। डेबिट कार्ड को चेक कार्ड के नाम से जाना जाता है और साथ में जो क्रेडिट कार्ड है, क्रेडिट कार्ड को हम बोलते हैं प्लास्टिक मनी। क्वेश्चन नंबर आपका जो 17 है इसका डी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। फिर हम बढ़ते हैं इसी के साथ अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 18, लाइनक्स क्या है? लाइनक्स क्या है? ए नंबर ऑप्शन है multitasking multipurpose, B number option है single tasking multipurpose, C number option है सिंगल टास्किंग सिंगल पर्पस और डी नंबर ऑप्शन है मल्टीटास्किंग सिंगल पर्पस। तो लाइनक्स का क्या होता है? लाइनक्स क्या होता है? मल्टीटास्किंग मल्टीपर्पस होता है, या फिर सिंगल टास्किंग मल्टीपर्पस होता है, या फिर सिंगल टास्किंग सिंगल पर्पस होता है, या फिर मल्टीटास्किंग सिंगल पर्पज होता है। तो लाइनक्स क्या है? लाइनक्स क्या होता है? तो एन तो लाइनक्स क्या है आपका मल्टीटास्किंग मल्टीपर्पस ऑपरेटिंग सिस्टम है। मल्टीटास्किंग एक के साथ एक से अधिक हम कार्य कर सकते हैं, तो मल्टीटास्किंग मल्टीपर्पस है और ये मल्टी यूजर भी यानी कि एक से अधिक लोग भी इसका यूज कर सकते हैं। और लाइनक्स एक ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है जो कि लिनस टॉरवाल्ड्स के द्वारा 1991 में हेलसिंकी यूनिवर्सिटी में विकसित किया गया था। तो क्वेश्चन नंबर 18 का ए नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा। फिर हम बढ़ते हैं इसी के साथ क्वेश्चन नंबर 19 की ओर। तो क्वेश्चन नंबर जो 19 है, एप्पल के फाउंडर कौन है? जो एप्पल कंपनी है उसके फाउंडर कौन है? तो बताइए लोग करेक्ट आंसर क्या होगा। तो ए नंबर ऑप्शन है Steve Jobs, B number option है स्टीव वोजनियाक और सी नंबर ऑप्शन है रोनाल्ड वाइन और डी नंबर ऑप्शन है ऑल ऑफ the above, उपर्युक्त सभी। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? एप्पल कंपनी के फाउंडर कौन है? ये बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, लेकिन हो सकता है कि आप लोग थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाए इस क्वेश्चन में। तो देखिए करेक्ट आंसर यहाँ पे ध्यान दीजिए, आप लोग एप्पल कंपनी के फाउंडर पूछे तो एप्पल कंपनी से आप लोग परिचित होंगे कि एप्पल कंपनी के आईफोन्स आते हैं जो कि बहुत काफ़ी महंगे फ़ोन्स होते हैं एप्पल कंपनी के। और साथ में जो इसका लैपटॉप आता है एप्पल कंपनी का, उसको हम मैकबुक के नाम से जानते हैं। जो एप्पल का लैपटॉप आता है उसको हम मैकबुक बोलते हैं और एप्पल के जो फ़ोन आते हैं उसको हम आईफोन बोलते हैं, ठीक है। तो इसके जो भी मतलब लैपटॉप हो या फिर जो एंड्रॉयड फ़ोन, जो फ़ोन है, मोबाइल फ़ोन है, सभी जो है काफ़ी महंगे आते हैं क्योंकि ब्रांडेड फ़ोन में गिना जाता है। और इसके फाउंडर कौन है? तो स्टीव जॉब्स, स्टीव वोजनियाक और रोनाल्ड वैन और ऊपर सभी। तो ऊपर सभी ये, ये सभी जो हैं कि आपके एप्पल कंपनी के फाउंडर हैं, इन सबने मिल करके एप्पल कंपनी की स्थापना की थी, ठीक है। फिर हम बढ़ते हैं इसी के साथ क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे, जो कि है पहले मैसेज किसके द्वारा सेंड किया गया था। सबसे पहले मैसेज किसके द्वारा सेंड किया गया था, बताने आपको करेक्ट आंसर क्या होगा। तो देखिए मैसेज सेंड करने, जैसे कि हम क्या करते हैं, मोबाइल फ़ोन से मैसेज सेंड करते हैं या फिर जो है हम व्हाट्सएप का इस्तेमाल करते हैं, Facebook मैसेंजर का इस्तेमाल करते हैं, इंस्टाग्राम का भी इस्तेमाल करते हैं, इंस्टाग्राम पे भी हम मैसेज सेंड करते हैं लोगों को। लेकिन यहाँ पे आपको बताना है कि सबसे पहले मैसेज किसके द्वारा सेंड किया गया था। तो ए नंबर ऑप्शन टेलीग्राम। तो देखिए टेलीग्राम के फाउंडर है निकोलाई ड्यूरो और Pavel Durov. Nikolai Durov and Pavel Durov जो है कि आपके टेलीग्राम के फाउंडर हैं। और जो व्हाट्सएप है, व्हाट्सएप जो है कि आपका इसके फाउंडर है ब्रायन एक्टन और जॉन कोम। और जो इंस्टाग्राम है, इंस्टाग्राम के फाउंडर है केविन सिस्ट्रोम। और जो अर्पानेट है, अर्पानेट के जो है कि किसने लॉन्च किया था, एडवांस रिसर्च प्रोजेक्ट एजेंसी ने लॉन्च किया था। और अर्पानेट का फुल फॉर्म होता है advance research project agency network. अगर हम बात करें कि सबसे पहले मैसेज किसके द्वारा सेंड किया गया था, तो सबसे पहले मैसेज सेंड करने के लिए आपका है अर्पानेट। अर्पानेट जो है विश्व का प्रथम Computer नेटवर्क था और इसके द्वारा सबसे पहले मैसेज सेंड किया गया था। यहाँ पे आपको इसे ध्यान रखें, ईमेल की बात नहीं हो रही, ईमेल की बात नहीं हो रही है, क्या बात हो रही है, मैसेज की बात हो रही है। तो जो आपका यहाँ पे पहला जो है कि मैसेज सेंड किया था अर्पानेट के द्वारा सेंड किया गया था। और अर्पानेट का उपयोग अमेरिका में जो है कि सैनिकों को गुप्त रूप से संदेश यानी मैसेज भेजने के लिए इस्तेमाल हो रहा था। और बाद में जो है कि आगे चलकर एन एस एफ नेट के नाम से, से जो है कि इसका विकास हुआ था, national science foundation network. Okay, फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, जो कि है किस अप्रोच के लिए यानी किस उद्देश्य के लिए डेटा एनालिसिस के प्रश्नों को पूछा जाता है। डेटा एनालिसिस जो होता है कि उसके प्रश्नों को किस अप्रोच के लिए पूछा जाता है, तो ए नंबर ऑप्शन है कि उन प्रश्नों का उत्तर ढूंढना जिनके उत्तर दे सके, यानी कि ऐसे प्रश्नों को पूछना जिसका उत्तर मिल सके। बी नंबर ऑप्शन है कि विशेष प्रश्न के लिए केवल एक, यानी किसी प्रश्न के लिए केवल एक उत्तर ढूँढने के लिए। और सी नंबर ऑप्शन है कि बिना प्रश्न पूछे डेटा सेट से उत्तर ढूंढना, यानी कि बिना कोई प्रश्न पूछे जो डेटा सेट होता है उससे कोई उत्तर ढूंढना। और डी नंबर ऑप्शन है कि इनमें से कोई नहीं। तो इसके लिए करेक्ट आंसर क्या होगा, किस अप्रोच के लिए जो डेटा एनालिसिस है उसका प्रश्नों को पूछा जाता है, तो उसके लिए क्या होगा कि उन प्रश्नों का उत्तर ढूंढना जिनका उत्तर दे सके। ठीक है, जो बिग डेटा है, बिग डेटा जो है कि वो जिन प्रश्नों का उत्तर दे सके ऐसे ही प्रश्नों को पूछा जाता है डेटा एनालिसिस के लिए। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का जो ए नंबर ऑप्शन है बिल्कुल करेक्ट होगा। फिर हम बढ़ते हैं इसी के साथ अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty two, big data analytics की विशेषता क्या है? बिग डेटा एनालिटिक्स की क्या विशेषता होती है? तो ए नंबर ऑप्शन है कि open source, B number option है स्केलेबिलिटी, सी नंबर ऑप्शन है डेटा रिकवरी और डी नंबर ऑप्शन है ऑल ऑफ the above, यानी उपर्युक्त सभी। तो अब बताइए आप लोग करेक्ट आंसर क्या होगा। बिग डेटा एनालिटिक्स यानी बहुत सारे डेटा से जो है कि कोई इंपॉर्टेंट डेटा प्राप्त करना जो होता है वही क्या होता है, बिग डेटा एनालिटिक्स होता है। तो इसकी क्या विशेषता होती है? Open source, scalability, data recovery या फिर all of the above. Correct answer क्या है? तो बिग डेटा एनालिटिक्स के बारे में आपको पता होना चाहिए कि जो बिग डेटा होता है ना कि बहुत सारे डेटा, जैसे कि आपके इंटरनेट में बहुत सारे डेटा उपलब्ध हैं, तो बहुत सारे डेटा में से उपयोग की, उपयोग में आने वाली डेटा को जो है पहचानना और उसको जो है कि इकट्ठा करना, वही आपका होता है बिग डेटा एनालिटिक्स। और बिग डेटा एनालिटिक्स की विशेषता क्या होती है कि ये ओपन सोर्स होता है, साथ में स्केलेबिलिटी भी होती है और डेटा रिकवरी भी होता है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का जो डी नंबर ऑप्शन है ऑल ऑफ द अबव, ये ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। बिग डेटा एनालिटिक्स की विशेषता क्या है? उपर्युक्त सभी, ओपन सोर्स, स्केलेबिलिटी और डेटा रिकवरी, ये सभी बिग डेटा एनालिटिक्स की जो एक विशेषताएं हैं। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री पर। Facebook हैडूप पर आधारित किसके साथ बड़ा डेटा संग्रहित करता है? Facebook हैडूप पर आधारित जो है कि किसके साथ बड़ा डेटा संग्रहित करता है? तो ए नंबर ऑप्शन है project prism, B number option है प्रिज्म, सी नंबर ऑप्शन है प्रोजेक्ट डेटा और डी नंबर ऑप्शन है प्रोजेक्ट बिड। तो करेक्ट आंसर क्या होगा कि Facebook हैडूप पर आधारित किसके साथ बड़ा डेटा संग्रहित करता है? तो उसके लिए जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा? वो करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रोजेक्ट प्रिज्म। प्रोजेक्ट प्रिज्म होता है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का जो ए नंबर ऑप्शन है बिल्कुल करेक्ट होगा। प्रोजेक्ट प्रिज्म जो है कि Facebook हैडूप पर आधारित प्रोजेक्ट प्रिज्म के साथ बड़ा डेटा संग्रहित करता है। ठीक है, ट्वेंटी थ्री का ए नंबर जो ऑप्शन है बिल्कुल करेक्ट होगा। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर पर, जो कि है कौन, किस मॉडल के कलात्मक प्रकार, किस मॉडल के कलात्मक प्रकार की सेवाएं शामिल हैं?
जिन्हें आप क्लाउड कंप्यूटिंग प्लेटफॉर्म पर एक्सेस कर सकते हैं? किस मॉडल के कलात्मक प्रकार की सेवाएं शामिल हैं जिन्हें आप क्लाउड कंप्यूटिंग प्लेटफॉर्म यानी इंटरनेट के द्वारा जो डेटा स्टोर किया जाता है और उसको कंप्यूट किया जाता है वही आपका होता है क्लाउड कंप्यूटिंग। तो क्लाउड कंप्यूटिंग प्लेटफॉर्म में एक्सेस कर सकते हैं। तो ए नंबर ऑप्शन है सर्विस, बी नंबर ऑप्शन है डिप्लॉयमेंट, सी नंबर ऑप्शन है एप्लीकेशन और डी नंबर ऑप्शन है कि नन ऑफ द मेंशन्ड। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा सर्विस। क्या होता है? सर्विस। सर्विस मॉडल में कलात्मक प्रकार की सेवाएं शामिल हैं जिन्हें आप क्लाउड कंप्यूटिंग प्लेटफॉर्म पर एक्सेस कर सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 24 का ए नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा। याद रखिएगा आप लोग कि सर्विस मॉडल में कलात्मक प्रकार की सेवाएं शामिल होती हैं जिन्हें हम क्लाउड कंप्यूटिंग प्लेटफॉर्म के द्वारा हम एक्सेस कर सकते हैं। 24 का ए नंबर ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। चलिए फिर हम बढ़ते हैं इसी के साथ अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 25, निम्न में से कौन सा मॉडल डिप्लॉयमेंट मॉडल है? डिप्लॉयमेंट मॉडल इनमें से कौन सा होगा? पब्लिक, बी नंबर ऑप्शन है प्राइवेट, सी नंबर ऑप्शन है हाइब्रिड और डी नंबर ऑप्शन है ऑल ऑफ द मेंशन्ड. तो करेक्ट आंसर क्या होगा? कौन सा मॉडल है जो कि डिप्लॉयमेंट मॉडल है? पब्लिक, प्राइवेट, हाइब्रिड या फिर ऑल ऑफ द मेंशन्ड. तो डिप्लॉयमेंट मॉडल कौन सा होता है? उपर्युक्त सभी। क्वेश्चन नंबर 25 का जो डी नंबर ऑप्शन है बिल्कुल करेक्ट होगा, ऑल ऑफ द मेंशन्ड यानी उपर्युक्त जो कुछ भी लिखा गया है ये सभी आपके डिप्लॉयमेंट मॉडल हैं। 25 का जो डी नंबर ऑप्शन है बिल्कुल करेक्ट होगा, all of the mentioned option बिल्कुल करेक्ट होगा, क्योंकि डिप्लॉयमेंट मॉडल में पब्लिक, प्राइवेट और हाइब्रिड तीनों होते हैं। तो 25 का डी नंबर ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। तो इस तरह से जो है कि आज के हमारे 25 क्वेश्चंस कंप्लीट हुए। और ऐसे ही आप रेगुलर क्लासेस को पाने के लिए हमारे ट्रिप, ट्रिपल सी क्लास के लिए हमारे YouTube channel Naval IT studio को नीचे दिए गए लाल बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे जब भी कोई क्लास शेड्यूल किया जाए उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आपसे कोई भी क्लास मिस ना हो और आप हर क्लास को आप अटेंड कर सकें और साथ में अपने एग्जाम की बेहतर से बेहतर तैयारी कर सकें। और दोस्तों इस पे जो है कि आपको अन्य टॉपिक्स है जैसे आपका माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एक्सेल है, वर्ड है, पावर पॉइंट है, फोटोशॉप है, इससे रिलेटेड भी आपको वीडियोज आपको मिलते रहेंगे। तो आप लोग वीडियो चैनल को सब्सक्राइब करें और रेगुलर जो है कि अपडेट्स को देखते रहें, जिससे कि आप अपने Computer नॉलेज को इम्प्रूव कर पाएँ और बेहतर से बेहतर चीज़ें सीख पाएँ और बेहतर जो है Computer के क्षेत्र में अपना योगदान दे पाएँ। ठीक है, तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट डे और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस के साथ।